तो इस इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है बेटा, दिया हुआ है कि फाइव आई वेक्टर ए दिया हुआ है, ठीक है। मतलब हमने उसको मान लिया कि वेक्टर ए है जो जो कि five i minus i plus two j है, which is magnitude eight units है। तो हम यहाँ पे मान लिया कि वेक्टर ए इसको मान लिया, ठीक है बेटा। अब हमें एट यूनिट का मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम एट यूनिट का मतलब क्या होता है पहले हम इसको समझते हैं। तो एट यूनिट का मतलब होता है बेटा यहाँ पर कि एट इंटू ए का यूनिट वेक्टर, मतलब ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। एट यूनिट वेक्टर का मतलब होता है एट इंटू वेक्टर, मतलब eight into unit vector of A. तो हमें हमारे पास ए गिवन है, हम सबसे पहले यूनिट वेक्टर फाइंड करेंगे। तो यूनिट वेक्टर क्या होता है, vector A upon vector A का मॉड, यही होता है बेटा। तो अगर हम बात करते हैं कि ये यूनिट वेक्टर हम पहले फाइंड कर लेते हैं, उसके बाद ए के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो चलिए हम वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड क्या होगा, मैग्नीट्यूड मतलब आई का कोफिशिएंट का स्क्वायर, जे के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस के के कोफिशिएंट का स्क्वायर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, twenty five plus one plus four हो जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, तो मतलब फोर फाइव मतलब थर्टी हो जाएगा। रूट अंडर क्या होगा, थर्टी हो जाएगा। और ये रूट अंडर जो थर्टी होगा यही क्या होगा, वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड होगा। तो वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड होगा रूट अंडर थर्टी, ठीक है। अब हमें इसकी वैल्यू यहाँ से लेनी है और यहाँ पर पुट कर देनी है बेटा। जब भी इसकी वैल्यू हम पुट करेंगे वही हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो अगर हम बात करते हैं कि यूनिट वेक्टर, वेक्टर ए कितना दिया है बेटा, five i minus j plus two k upon यहाँ पर वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड कितना है, रूट थर्टी। तो हम इसको सेपरेट डिवीजन करेंगे तो five i upon root thirty minus j upon root thirty plus two upon root thirty k, ठीक है, के अपॉन रूट थर्टी के, और यही हमारा क्या होगा, यूनिट वेक्टर होगा। अब इसके साथ एक ये बोला गया था कि एट यूनिट वेक्टर, तो एट इंटू यूनिट वेक्टर ये क्या होगा, एट यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो eight into five i upon root thirty, ठीक है, यहाँ पर minus j upon root thirty plus two upon root thirty k, और यही हमारा इसका फाइनल आंसर होगा, ठीक है।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।